Hello everyone, welcome back to our channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, आज जो हम देखेंगे वो है एस्पेक्ट ऑफ attention. इसके पहले जो attention के बारे में था कि attention हम एक टाइम पे एक ही चीज़ पे ज़्यादा कर पाते हैं अगर हमारे पास बहुत सारे stimuli हैं। तो जैसे कि हमारे मॉम डैड बोलते थे कि एक समय पे आप एक ही चीज़ पे ध्यान दे सकते हो, हम गेम भी खेल लें, मजाक भी कर लें और पढ़ाई भी कर लें, तो इसमें से हमारा जो ब्रेन है वो एक ही stimuli को ज़्यादा रिस्पॉन्स देगा। तो इसीलिए आपको बोलते हैं कि एक टाइम पे एक ही चीज़ करिए। कितने सही थे और हैं भी जिनके मॉम डैड बोलते हैं। प्लीज़ रिमेंबर करिए, भले रहे हम किसी भी अपने एडल्ट्स को स्टूपिड बोलने के लिए मतलब स्टूपिड बोलते नहीं, लेकिन उनके जो थॉट्स हैं वो अच्छे नहीं है या करेक्ट नहीं है, हम हमेशा कंसीडर कर लेते हैं। नहीं गाइस, बरसों की मेहनत होती है और वो एक्सपीरियंस होता है जो आपको शेयर करते हैं। सिर्फ उन्होंने ऐसे लिख के नहीं दिया ना फेमस है तो उसका मतलब ये नहीं कि उनका एक्सपीरियंस मैटर नहीं करता। जान दीजिए, ज़्यादा इमोशनल ना होते। आगे बढ़ेंगे, आज जानेंगे the various aspects of attention. Some of them are as follows. तो बहुत सारे एस्पेक्ट्स हम कुछ उसमें से डिस्कस करेंगे। तो पहला Span of attention पढ़ लेते हैं। Span of attention can be described as the total number of stimuli that we can become clearly aware of in a single glance. तो देखिए, जैसे कि मुझे बहुत सारी चीज़ें ध्यान में दी गई, तो उसके बाद मैं कितनी चीज़ें याद रख पा रहा हूँ, how many things I remember back. जैसे कि अगर मुझे समझिए फट से दो तीन रिक्शा जा रही है, मैं जैसे आप लोग बचपन में गेम खेलें कि रिक्शाओं के नंबर, तो कितने याद रह गए आपके पास जो आपके साथ रह गए, उसे बोलते हैं कि वो Span of attention है। वो attention उतने टाइम तक आपके पास दिमाग में रहा, ठीक है। तो बहुत सारे stimuli मिलते रहते हैं ना हमको, जैसे पढ़ाई का स्टिमुलस मिलता है। stimuli मतलब क्या होता है, कोई भी चीज़ जो मेरे दिमाग पे इम्पैक्ट डाल रही है, एक्शन। तो जो भी चीज़, लेकिन मुझे मेमोरी कितनी चीज़ की याद रह रही है, जैसे मुझे पढ़ाई भी करने को था, फिर उसके बाद मैंने दोस्त के साथ फन भी किया, जोक भी क्रैक किया, फिर उसके बाद कुछ और चीज़ें भी की, तो लेकिन किसका इम्पैक्ट मुझे याद रहा कि नहीं, पेज नंबर कौन सा पेज नंबर टीचर ने पढ़ाया था, कौन कौन से टीचर ने कौन कौन सा पेज नंबर पढ़ाया, क्या क्या लेक्चर्स में पढ़ाया, तो ये सब चीज़ याद रहना एक हफ्ते बाद भी, और कितने हफ्ते तक याद रहता है, ठीक है। कुछ लोग को डेट्स बहुत अच्छे से याद रहते हैं, तो उनका Span of attention ज़्यादा है, कितने टाइम तक रहता है, ठीक है। सिंपली आप समझ चुके हैं आप। और span of attention is very limited. For a normal adult the span of attention varies between six to seven digits, मतलब छः से सात नंबर या अल्फ़ाबेट ही याद कर सकता है वन गो में, और उसे लाइफ लॉन्ग भी याद रख सकता है। तो कितने नंबर में बहुत सारे stimuli हैं, तो उसमें से कितने और कितने टाइम तक के लिए ज़िंदगी में याद रख सकता है। This is the reason why digits in postal pin code और vehicle numbers are never more than this limit of 7 to 8 digits, क्योंकि उसका याद नहीं रहेगा हमें। वहीं पे आप बताइए कितने लोग ऑनेस्टली आधार नंबर आपको याद है, बैंक अकाउंट नंबर याद है, जिनके 2-3 है तो उनको बैंक अकाउंट नंबर याद है। ये सब बड़े, ये सब 12-12 नंबर से ऊपर चले जाते हैं, तो ये याद नहीं हो पाते हैं, ठीक है ना। तो इसीलिए हमारे पास लिमिटेशन है। The factors like age, intelligence, practice, experience और हैबिट्स। जैसे कि हैबिट्स कैसे बोलूँगा, एक्सपीरियंस देखिए मैं मॉम डैड का ऐसे आपको बोल रहा था attention के बारे में, तो वो एक्सपीरियंस है, प्लस आप कितने सालों से वो चीज़ कर रहे हो, आपका एक्सपीरियंस, अगर वो नंबर याद रखे। जैसे रामानुजन को नंबर से प्यार था, वो बोलते हैं कि अगर टैक्सी देखते तो वो नंबर्स में कॉम्बिनेशन बना लेते थे फटफट फटफट, तो उनको प्यार था। एज क्या थी, इंटेलिजेंस लेवल कितना था, देखिए हमारे जो सेकेंड चैप्टर उसका मेंशन है, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। तो ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है कि वो इंफॉर्मेशन आप कितने समय तक होल्ड कर पाओगे। May affect the span of attention. For example, due to practice, the span of attention of a telephone operator or a typist may be greater than that of an ordinary individual. तो जैसे कि जो टेलीफोन ऑपरेटर उसको कौन सा जोन है, कहाँ का नंबर है, सब याद रहता है उसको। और इससे भी इजी एग्जांपल देखिए, अगर आप बहुत ज़्यादा व्हाट्सएप पे चैट करते हो या किसी भी सोशल मीडिया पे चैट करते हो तो आपको कीपैड की लोकेशन मालूम रहती है। मोबाइल पे keypad A B C D कहाँ पे फटफट फटफट आप क्लिक करते आते हो। क्यों? क्योंकि आपकी प्रैक्टिस हो चुकी है। वही कुछ चीज़ें आपको बता दीजिए, अगर आपको कि ये करिए, अगर आप जब बचपन में थे तो बहुत टफ गिरता था कि अरे ऐसा क्यों है, directly A B C D ऐसा क्यों नहीं है, जरूर ये क्वेश्चन आता था। लेकिन अब इससे ज़्यादा हम लोग यूज टू हो गए हैं, ठीक है ना, जो अभी का फॉर्मेट है। सो Distraction of Attention पढ़ेंगे, second topic guys. After focusing on a specific stimulus, attention drift towards another stimulus due to some external or internal disturbances. This is known as the distraction of attention. Simple सा है, डिस्ट्रैक्शन हो ही जाता है। Stimuli मतलब फिर से कोई जो ऐसी चीज मेरे ब्रेन को इफेक्ट की, अगर एक चीज कोई मेरे ब्रेन को इफेक्ट की, और जैसे कि टीचर पढ़ा रहे हैं, तो जो टीचर पढ़ा रहे हैं वो मैं याद कर रहा हूँ, लेकिन मेरे अंदर से या बाहर से कुछ ना कुछ ऐसा फिर से एक stimuli आ ही जाता है या मेरा ब्रेन कैच ही कर लेता है, जिससे वहां पे चीजें हट जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं नोट्स, मैं सिंसियर बच्चा हूँ, अगर मैं नोट्स लिखना चाह रहा हूँ तो उस टाइम पे टीचर जो समझाना चाह रही है वो चाह रहे हैं वो नहीं ध्यान कर पाऊंगा, मैं नोट्स मेकिंग में याद रख रहा हूँ, ध्यान रख रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मेरा कॉन्सेंट्रेशन अब कैसे जो मैम ने बोल दिया नोट्स बनाने में। फिर ऐसे तो मस्ती मजाक तो चलती है, मस्ती मजाक वाले को तो सिंपल डिस्ट्रैक्शन, वो तो हमारे टीचर बोलते हैं कि डिस्ट्रैक्शन कर रहे हैं और दूसरे अगले सुना रहेगा कि औरों का भी डिस्ट्रैक्शन कर रहे हैं, तो वो सिंपल है।
Many external factors such as intensity, मतलब कितना इंटेंस पढ़ा रहा है या कोई सीख रहा है या कोई कितना इंटेंसली मस्ती कर रहा है या मजाक कर रहा है, size, movement etcetera of stimuli may may distract attention. आप पढ़ रहे हो इस क्लास में बहुत सारे बहुत सारे बच्चे पीछे टीचर को परेशान करने के लिए होए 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 चिल्लाना शुरू कर दिए बहुत सारे लोग, तो आपका ध्यान नहीं बन पाएगा। दूसरी चीज़, ये लोग बार बार मैम को बोल परेशान कर रहे हैं, may I go to toilet, may I come in, सब करके बार बार मूवमेंट बहुत कर रहे हैं, again distraction of teachers also और योर ऑल्सो। ये आपके बाजू वाला बंदा बेंच हिला रहा है, सो आपका ध्यान नहीं हो पाता, बहुत सारी चीज़ें। तो ये देखिए हमारे रियल लाइफ से रिलेटेड है। फॉर एग्जाम्पल वाइल स्टडिंग, अच्छा इन्होंने भी स्टडिंग का एग्जाम्पल लिया है, your attention may get suddenly distracted due to a film song, जी हाँ ये तो आपके मन के बात छीन लिए लग रहे हैं, played in a high volume by your neighbour, ठीक है। समटाइम्स इंटरनल फैक्टर, अभी अंदर के ये तो जो था एक्सटर्नल फैक्टर था, आपके नेबर ने कर दिया है, और इंडिया में कोई किसी नेबर से पटती नहीं है जब तक कि वो गुज्जू ना हो, ऐसे ही बोल रहा हूँ। Internal factors like disturbed physical और साइकोलॉजिकल स्टेट, डिस्टर्ब है, डिस्टर्ब मतलब पॉजिटिव और निगेटिव नहीं लेना, मतलब डिस्टर्ब क्या आप जो चीज़ कर रहे हो उस पर ध्यान नहीं, बस उसको डिस्टर्ब बोलोगे बस। Lack of interest, mental set can also cause distraction of attention. For example, your attention may get distracted if you have a stomach ache. जब आपको पेट दुख रहा है, टीचर कितने भी आपको पढ़ा दे, आप कुछ नहीं करो, डांस करने को बोले कुछ नहीं करोगे। Division of attention, we observe the people doing two things simultaneously, एक ही साथ दो चीज कर रहे हैं, like reading newspaper while eating और निटिंग, खाना खाते वक्त या फिर कुछ बूंद रहे हैं तो मतलब जैसे कि समझिए कुछ बना रहे हैं तब, तो उस टाइम पे देखते हैं, या तो टीवी देखते हुए newspaper. In true sense individual can not divide attention. ये देखिए टू टू टास्क साइमल्टेनियसली, लाइन याद कर लीजिए मैं बोल रहा था कि आप डिवाइड नहीं करते कभी भी, कि यहाँ भी कर लूँ वहाँ भी कर लूँ। In both the both this given example the individual is performing one task mechanically while play paying attention fully to other task, मतलब मेंटली, मेंटली खाना खाना फिजिकल टास्क है, तो वो एक काम फिजिकली कर रहा है और दूसरा काम मेंटली कर रहा है। एक्चुअली क्या बात बोल दी, लेकिन दो काम मेंटली हो, गेम और पढ़ाई नहीं हो पाएगी, और दो काम हो फिजिकल कि खाना खाते भी रहो और भाजी काटते भी रहो, तो बताइए काट रहे हैं उस टाइम खा भी रहे हैं, कैसे होगा? तो ये है, तो आपका ध्यान फिर से, तो आप खा रहे हो तो खा, अगर समझिए किसी ने आपके मुंह में डाल दिया फिर भी आप भाजी कट कर रहे हो, तो आप उसके चूइंग पे टेस्ट, चूइंग पे ध्यान नहीं रख पाओगे, दिमाग, दिमाग लगाने जा रहे हो कि टेस्ट कैसा है, या तो कटिंग पे ध्यान नहीं रख पाओगे, लेकिन आप कभी भी बांट नहीं पाओगे। प्लीज़ ध्यान रखिए, हमें लगता है कि हम दो काम तीन काम साथ, साथ में करते हैं, लेकिन हमारा कॉन्सेंट्रेशन एक ही पे होता है। माइंड का कॉन्सेंट्रेशन बोल रहा हूँ मैं, mind, mind, please remember my words.
For example, eating और knitting is done mechanically while person is paying attention fully to the other tasks like reading newspaper and watching TV. If a person needs to pay attention to both the tasks simultaneously, then it results into increase in mistakes, decrease in efficiency, confusion. समझ गए? तो वो होगा ही नहीं, जैसा काम सोचे तो वैसा काम हो ही नहीं पाएगा। For example, if a person is asked to read the newspaper and thread a needle simultaneously, मतलब क्या, दोनों जगह दिमाग की बात है, न्यूज़पेपर भी पढ़ते रहे और उसको बोले कि नीडल के अंदर सुई डाल दो, और वो अब ये डाल रहा और सुई और इसी टाइम वो पढ़ के दिखा दे, नहीं होगा ना गाइस। यही मैं बताना चाह रहा था, जैसे कि वो खाने वाला एग्जाम्पल था, इसलिए मैं बोला किचन में आप कटिंग भी कर रहे हो, खा भी पा रहे हो, तो समझिए आपके मुंह में गुलाब जामुन दिया गया है तो भी आप उसको स्वाद, अगर आप कटिंग पे ध्यान दे तो उसके स्वाद को नहीं ले रहे हो। फिर the person will not be able to do the both the task simultaneously without any mistake. ये तो वही बात होगी, हवे में देख रहे हैं वो, उसके बाद वो लोग करते भी रहे अगर वो सुई डाल पा रहे हैं। Fluctuation of attention, फ्लक्चुएट होता रहता है attention. Attention keep on oscillating like pendulum. Pendulum यहाँ से यहाँ तक ट्रैवल करता रहता है ना पेंडुलम, आपकी घड़ियाँ जो देखे होंगे और स्कूल में पढ़ा रहेगा आपने। We can not pay attention to a single stimulus for a long period of time. Our attention shift towards the other stimulus for a fraction of time and comes back to the original stimulus. हम बहुत टाइम तक एक ही चीज़ पे कॉन्सेंट्रेट नहीं कर सकते। तो क्या होता है, टीचर्स क्या क्यों बोलते हैं कि कॉन्सेंट्रेट कॉन्सेंट्रेट कॉन्सेंट्रेट, attention दीजिए। देखिए टीचर्स क्या बोलते हैं, जो मैक्सिमम अमाउंट है attention का वो तो दीजिए, समझे। ये वो टीचर जब बोलते हैं तो वो आपको मैक्सिमम जितने टाइम तक attention दे सकते हैं वो मांगते हैं। और उसके बाद नेचुरली आपको जब ब्रेक दिया जाता है, एक रेशियो है कि ट्वेंटी, अ, थर्टी मिनट्स के पढ़ाई के बाद पाँच मिनट का ब्रेक बनता है। तो ये जनरली हर जगह upsc वाले करते ही रहते हैं या टीचर्स। आपका जब रिसेस रहता है ना, रिसेस वो आपके चार लेक्चर या पांच लेक्चर के बाद तीस मिनट का मिला के दे देते हैं। तो सोचिए वो क्या करते हैं, पांच लेक्चर का जो टाइमिंग रहता है ना उसी को मिला के एक साथ गैप दे देते हैं। तो ये वर्क नहीं करता, जबकि आपको ना पच्चीस, इसलिए टीचर्स को तुरंत लेक्चर के बाद नहीं आना होता है, पाँच मिनट का गैप देना चाहिए ताकि बच्चे ना आपस में वो जो हम लोग बोलते हैं ना शिफ्ट ऑफ attention होगा उसके लिए प्रिपेयर हो पाए। तो ये साइकोलॉजिकल, लेकिन यहाँ पे हमारे टीचर्स मार खा जाते हैं ज़्यादा एफिशिएंसी होने के लिए, या तो अपना गुस्सा निकालने के लिए फट से क्लास में एंटर कर जाते हैं। और बच्चे वैसे भी वो इरिटेट ही होंगे, खुद इरिटेटेड है, बच्चों को भी इरिटेट करने वाले, इसलिए पाँच मिनट का गैप जरूर है। This is known as a fluctuation of attention. The factors like fatigue, low interest, attractiveness to other stimulus may lead to fluctuation. देखिए यहाँ पे क्लास में क्या है, लोगों को बात करनी, दोस्तों को बात करनी, थोड़ी मस्ती करनी, थोड़ी मजाक करनी, थोड़ा चिढ़ाना था। फटीग मतलब क्या, भाई तीस मिनट से इंटेंस लेक्चर चालू था एकदम खतरनाक वाला, अभी तो चाहिए दिमाग एकदम लो हो गया है, लो इंटरेस्ट। और उसके बाद से क्या होगा, इंटरेस्ट भी लो हो सकता है, तो वो इंटरेस्ट वापस लाने के लिए नेक्स्ट लेक्चर में उसे पाँच मिनट का देना चाहिए। हर बार पच्चीस मिनट का लेक्चर के बाद पाँच मिनट का ब्रेक रखना चाहिए।
ताकि बच्चे खेल कूद पाएँ। और उसके बाद छोटा सा पंद्रह मिनट का ब्रेक दे देना चाहिए। ऐसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो पढ़ाई बहुत अच्छी होगी। फॉर एग्जाम्पल व्हेन यू, और आपको अपने आप पे भी जब भी आप आगे पढ़ोगे लाइफ में, प्लीज़ अगर देखिए आप पच्चीस मिनट का पाँच मिनट का उठ जाइए, आप बैठे चेयर पे, प्लीज़ वेकअप, अरे मतलब उठ जाइए, थोड़ा पाँच मिनट तक घूमिए पिए, पानी पिए, कुछ भी करिए, लेकिन जरिए फिर आप अपना attention रखना। प्लीज़ गाइस, मैंने ये चीज़ ट्राई किया, आउट ट्राई आउट किया और अच्छे से काम करता है। आप रियलाइज़ नहीं करोगे कि आप जो लाइन पढ़ रहे थे वही लाइन पर वापस आओगे, अरे इतना अच्छा लाइन कैसे दिखने लगा। ब्रेक लेके देखिए हर पच्चीस मिनट के। अगर पच्चीस मिनट में नहीं उठना है, कोई कोई रहते हैं इंटेंस वाले, तो एक घंटे या दो घंटे या डेढ़ घंटे के बाद उठिए, ठीक है, ये देखना है आपको। For example when you pay attention to your teacher is teaching, your attention temporarily shifts to a friend sitting beside to you or a peon standing in the corridor. तो यहाँ वहाँ ध्यान जाते हैं। Again you pay attention to what your teacher is teaching, और उसके बाद वापस से टीचर के उस पर आ जाते हैं। तो इसी के साथ हमारा attention का टॉपिक गाइस खत्म होता है। सो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक करा करिए, क्योंकि उससे मेरा मोटिवेशन बना रहता है। कई बार जो बोलने में अगर बोलना पड़े तो बोल, मैं बोलूँगा ही हमेशा, क्योंकि मैक्सिमम रीच आउट जितना हो जाएगा आप ही लोग हम जो हमें आगे पहुंचा सकते हैं। और गाइस जिन्होंने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया, तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा है। जी हाँ, मैं बोलते रहूँगा क्योंकि वर्ड्स कम नहीं है, जो भी हम लोग हो पा रहे हैं, जो भी नंबर्स दिख रहे हैं वो आपके वजह से हैं। तो thank you for all those thing. और मेक श्योर कि आप इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट करें गाइस, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब हम लोग करेंगे परसेप्शन क्या होता है उसके बारे में जानेंगे। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, have a great and nice day ahead.